हेलो हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? मैं आपका तेजस गावंडे और इस वीडियो में हम बात करेंगे लास्ट के कुछ दिनों में MHT CET की प्रिपरेशन कैसे की जाए। देखो MHT CET एक सबसे बढ़िया पेपर है, सबसे आसान पेपर है मैं कहूँगा। जे डबल ई जैसे बड़े टफेस्ट एग्जाम को सब्स्टिट्यूट एग्जाम है MHT CET और इन एग्जाम से आप ना इजीली महाराष्ट्र के बेस्ट कॉलेज में C U P, P I C T, V I T ये कॉलेज में वी जी टी आई जैसे बड़े बड़े कॉलेज में ना एडमिशन ले सकते हो। अब होता क्या है कि आज की मान लो 30 अप्रैल तारीख है और कुछ ही दिनों में आपका सीईटी का पेपर स्टार्ट होगा, तो मैं बस आपको ये गाइड करने वाला हूँ कि पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है और आखिरी के दिनों में करना क्या है। पहले तो ये बात दिमाग में फिक्स कर लो, ये बात दिमाग में फिक्स कर लो कि आपके सीईटी के पेपर में कहीं पे भी निगेटिव मार्किंग नहीं है, जो कि ये आपके लिए प्लस पॉइंट है। अगर ये आपके लिए प्लस पॉइंट है तो इस प्लस पॉइंट का फायदा जरूर लगाओ, जरूर उठाओ। तो आपको क्या करना है, देखो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, अगर मैं तीन सब्जेक्ट के बारे में देखूं तो सबसे ज़्यादा वेटेज किसको है? सबसे ज़्यादा वेटेज मैथमेटिक्स को है। 50 क्वेश्चन आपको 100 मार्क देंगे और यही सब्जेक्ट रहेगा जो आपका स्कोर बढ़ा देगा। अगर आपने मैथ्स को कमज़ोर करा दिया आखिरी के दिनों में, मान लो कि आपका पेपर यहाँ से 10 तारीख को है या किसी का 2 तारीख को होगा पेपर, किसी का 3 तारीख को होगा, तो देखो उनके पास तो बहुत कम टाइम है, लेकिन जिनके पास टाइम अवेलेबल है मैं उन सभी बच्चों को कह रहा हूँ कि आपको आपका मैथमेटिक्स सबसे स्ट्रॉन्ग करना है, चाहे कुछ भी हो जाए। आपको अगर मैथमेटिक्स में 80 अबोव मार्क्स आ गए और वो आ सकते हैं मैथमेटिक्स में, देर आर चांसेस बहुत हाई है मैथमेटिक्स में आप 80 अबोव स्कोर कर जाओ 100 में से, बहुत हाई चांसेस है। लेकिन फिजिक्स केमिस्ट्री में ऐसा नहीं होता। फिजिक्स केमिस्ट्री में ना क्या होता है ना, टॉपर्स के मार्क भी अगर आप देख लो, देखो पहली बात तो फिजिक्स केमिस्ट्री में एक क्वेश्चन को एक ही मार्क रहेगा, 50 क्वेश्चन रहेंगे, 50 क्वेश्चन केमिस्ट्री का रहेंगे, इलेवंथ का पोर्शन भी है, ट्वेल्थ का पोर्शन भी है, और चैप्टर बहुत बड़े हैं, अराउंड 25-30 चैप्टर आ जाते हैं फिजिक्स केमिस्ट्री के। अब दिक्कत क्या है इसमें जरा ये समझो, यहाँ पे जब आप, अ, फिजिक्स का कोई भी टॉपर को देखो, फिजिक्स के आप कोई भी टॉपर को देखो तो वो टॉपर के मार्क्स ना 45 से ऊपर नहीं जा सकते। मैक्स टू मैक्स समझ लीजिए टॉपर जो रहेगा ओवरऑल सीईटी का उसके 46 47 बनते हैं। अगर मैं थोड़ा बहुत इंटेलिजेंट स्टूडेंट की बात करूँ तो वो 40 तक कवर कर लेगा। अगर लेकिन मैं एवरेज बच्चे की बात करूँ तो एवरेज स्टूडेंट फिजिक्स में अराउंड 35 मार्क्स के आसपास मार्क कवर कर लेता है। तो देखो यहाँ पे क्या है ना, फिजिक्स और केमिस्ट्री में आप अगर एवरेज स्टूडेंट हो तो आप बहुत ज़्यादा अच्छा स्कोर नहीं कर सकते। मैं कहूँगा कि 35 मैक्स है, 35 के ऊपर जाना भी बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, क्योंकि वो स्टेज में जहाँ पे आप पेपर दोगे तो आपके पास टाइम बहुत कम रहता है और क्वेश्चन बहुत ज़्यादा होते हैं। तो ऐसे स्टेजेस में, ऐसे स्टेजेस में आपसे बहुत मिस्टेक होने के चांसेस है और आदमी पैनिक हो जाता है और उससे जो गलतियां नहीं होनी चाहिए वो गलतियां होती है। और सेकंड इंपॉर्टेंट क्या होता है, आपको टाइम ही कंप्लीट नहीं मिलेगा फिजिक्स केमिस्ट्री सॉल्व करने के लिए, ठीक है। 2 घंटे में आपको 100 क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं तो वो डिफिकल्ट हो जाएगा, ठीक है। अब जरा ये एक, एक, ये एक तरीका हो गया। अब जरा आप दूसरा समझिए, फिजिक्स और केमिस्ट्री में तो आप समझ लेंगे thirty five thirty five max है। मान लीजिए आपको thirty five thirty five seventy marks मिल गए और आपके पास मैथमेटिक्स ऐसा सब्जेक्ट है जो एवरेज बच्चे को भी वो 90 तक लेके जा सकता है, ठीक है। तो आपको सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस किससे करनी है? मैथमेटिक्स से करनी है। और ये जो अगर मान लीजिए आप, आपको मैथमेटिक्स में 80 भी मिल गए, कितने मिल गए? 80 भी, 80 और 70 कितने हो गए? 80 और 70 होते 150। मैं लिख के देता हूँ 150 मार्क्स पे आपको आराम से PICT मिल जाएगा, आपको आराम से VJTI मिल जाएगा, आपको आराम से वालचंद सांगली मिल जाएगा। तो आपका जो थ्रेशोल्ड है वो 140 के अब हो जाना है। 140 मार्क के अगर आप ऊपर चले गए ना तो आप बेस्ट पोजीशन पे हो। मैं कहूँगा कि आपका परसेंटेज आराम से 98 के ऊपर आ जाएगा, बस आपको 140 के ऊपर जाना है। तो ये स्ट्रैटेजी बनाओ। फिजिक्स और केमिस्ट्री को आप कितना भी पढ़ लो तो आएगा एक चैप्टर से एक ही सवाल और आपको एक ही मार्क देगा। वही मेथड मेहनत अगर आपने मैथ्स को लगा दी ज़्यादा अगर, तो समझ लीजिए कि आपके एक मार्क की जगह चार मार्क भी आ सकते हैं, ठीक है। दो क्वेश्चन अगर आपको एक चैप्टर में मिल गए तो वहां पे दो क्वेश्चन के दो दो मार्क, सॉरी दो दो मार्क यानी टोटल चार मार्क आपको मिल सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा मेहनत आखिरी के दिनों में मुझे ऐसा लगता है कि आपने मैथ्स भी करनी चाहिए। फिजिक्स केमिस्ट्री के पूरे फॉर्मूले अच्छे से रट लो, पूरे फॉर्मूले याद कर लो, पूरे पॉइंट्स याद कर लो जितना हो सकता है। अगर कोई चैप्टर छूटता भी है, देखो ray optics, wave optics, magnetic effect of electric current, ये चैप्टर अक्सर बच्चों को तकलीफ देते हैं। अगर ये चैप्टर आपसे छूटते भी है, देखो कंप्लीटली मत छोड़ो, जिसपे सवाल आ चुके हैं लास्ट ईयर, आपके पास ऐप्स होंगी, मार्क्स ऐप में आपको पूरा डेटा मिल जाएगा। तो जिस टॉपिक पे लास्ट ईयर सवाल पूछा है उन टॉपिक को आप अच्छे से पढ़ लो, सिर्फ उतने टॉपिक पढ़ो, पूरा टॉपिक पढ़ने की जरूरत नहीं है। आए बात समझ में? तो आप यहाँ पे बहुत सारे चैप्टर को स्किप भी कर सकते हो। जो चैप्टर पे क्वेश्चन नहीं पूछ रहे तो उसको क्यों पढ़ रहे हो आप? या जो चैप्टर पे सवाल पूछ भी रहे, जैसे ग्रेविटेशन, ग्रेविटेशन में इसके वेलोसिटी पे क्वेश्चन पूछने के चांसेस बहुत हाई होते हैं, वो टॉपिक को कर, पढ़, पढ़ के जाओ टाइम पे, अगर आपसे पूरा चैप्टर नहीं होता होगा तो ठीक है। चैप्टर छोड़ना भी नहीं है, लेकिन हर चैप्टर का छोटा छोटा इंपॉर्टेंट पार्ट आपको याद करके जाना है, क्लियर। लेकिन मैक्सिमम मेहनत कौन से सब्जेक्ट में करनी है आपको? मैथमेटिक्स, वही आपको बचाएगा। मेरे केस में मुझे 156 मार्क्स थे ओवरऑल सीईटी में, और मुझे मैथमेटिक्स नहीं बचाया था, ठीक है। मुझे मैथमेटिक्स में मेरे अच्छे खासे मार्क्स थे, इसलिए मेरा स्कोर उतना तक जा सकता था, जा, गया। मेरे फिजिक्स और केमिस्ट्री में कम ही मार्क्स थे, तो आप समझ लीजिए कि फिजिक्स केमिस्ट्री में 35 35 मैथ्स है और मैथमेटिक्स में आप अप टू 90 तक ला सकते हो, ला सकते हो, ईजिली ला सकते हो, ठीक है। और दूसरी रही बात कि यहाँ पे तो आपको निगेटिव मार्किंग है नहीं, तो ये प्लस पॉइंट है, तो यहाँ पे बिल्कुल बेधड़क तुक्के लगा सकते हो। अगर आपका कोई क्वेश्चन नहीं बन पा रहा तुरंत लगाओ, जो आपको सही लगता है, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो जय माता दी, जो लगाना है वो लगाओ भाई और आंसर लेके आना, ठीक है। चांसेस बहुत हाई है कि अगर मान लीजिए, और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, कभी भी आप तुक्का लगाओगे ना तो उसमें ऑप्शंस एलिमिनेट करना सीखो। चार ऑप्शन दिए तो पहले ये सोचो कि ये कौन से तो ऑप्शन नहीं हो सकते। यूनिट से जाओ, निगेटिव पॉजिटिव इससे कुछ जाओ, कुछ ना कुछ तो वहां पे ऐसा होगा कि आप दो ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हो। अगर आपने दो ऑप्शन को एलिमिनेट कर दिया तो जीत गए भाई आप। फिर दो में से एक तुक्का मारना है, उसमें प्रोबेबिलिटी बहुत हाई है कि आप करेक्ट आंसर टिक करोगे।
आई बात समझ में? तो ये स्ट्रैटेजी से जाओ, तुक्का भी मारना है थोड़ा स्मार्टली मारो। तुम लोग इंजीनियर बनने वाले हो तो तुक्कों की जरूरत तुम्हें आगे बहुत फ्यूचर में गिरने वाली है, तो थोड़ा अभी से प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दो, स्मार्टली वर्क करो। निगेटिव मार्किंग नहीं है इसलिए मैं आपको तुक्का मारने के लिए सलाह दे रहा हूँ, अदरवाइज मैं देता नहीं था, ठीक है। तो आपको कुछ भी हेल्प लगती है किसी भी चैप्टर में, किसी भी पॉइंट पे, मेरे वर्धा के बच्चे, मेरे महाराष्ट्र के बच्चे, जो भी स्टूडेंट मुझे वीडियो के थ्रू देख रहे हैं, तो प्लीज़ कमेंट में बताइए आपको क्या क्या प्रॉब्लम्स है, मैं उस पर जल्दी वीडियो बना के आपको अपलोड कर दूंगा। So thank you so much for watching this video everyone, bye everyone.